तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ भारती भवन वर्ग टेन रचनाएं prashnavali 4 by Raju Rajat sir YouTube channel पर आप देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 जो है वो कह रहा है कि 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त पर 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले सकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से स्पर्श रेखा खींचना है। ये क्वेश्चन 14 नंबर है। इससे पहले मैं आपको 13 तक क्वेश्चन बता दिया हूँ। अगर आपको वीडियो चाहिए तो वीडियो के लास्ट में आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा या फिर डिस्प्ले पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर भी देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन नंबर 14 बताऊंगा। आपको एक प्रकार और एक स्केल चाहिए। 4 सेंटीमीटर त्रिज्या हमको नापना है। सबसे पहले 4 सेंटीमीटर का त्रिज्या हम ले लेते हैं। तो देखिए 4 सेंटीमीटर का त्रिज्या आपको क्या करना है, स्केल पर नाप लेना है। यह आपका 4 सेंटीमीटर का आपको दिखाई दे रहा है तो ठीक है, नहीं तो आप देख लीजिए, ठीक है ना, नाप लीजिएगा। आपके पास 15 सेंटीमीटर वाला जो है आपके पास स्केल होगा, मेरे पास जो है बड़ा वाला है 30 सेंटीमीटर का, ठीक है। तो 4 सेंटीमीटर का क्या करेंगे हम यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है। ये आपका 4 सेंटीमीटर वाला हो गया, ठीक है, 4 सेंटीमीटर वाला हो गया। ये जो देख रहे हैं इस पॉइंट को हम नाम देंगे ओ, ओ बिंदु हो गया ये, ठीक है। अब कह रहा है कि 6 सेंटीमीटर का, तो अब क्या करना है, नापना है 6 सेंटीमीटर, केंद्र यही रहेगा, 6 सेंटीमीटर नापना है, ठीक है। देखिए आपको यहाँ पर नापने आता होगा तो आप जानते होंगे, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे नाप लेना है, ठीक है, 6 सेंटीमीटर नाप लेना है। और इसी बिन इसी केंद्र को मान करके ये जो केंद्र है उसी को मानना है। और यहाँ पर क्या करना है, एक 6 सेंटीमीटर का वृत्त खींचना है, ठीक है। एक 6 सेंटीमीटर का क्या करना है, वृत्त खींचना है। वृत्त जब आप खींच लेंगे तो क्या करेंगे, ये हमारा वृत्त हो गया, दो वृत्त, एक 4 सेंटीमीटर वाला, ये हो गया 4 सेंटीमीटर वाला, और ये क्या हो गया, अगर बगल वाला जो देख रहे हैं 6 सेंटीमीटर वाला। तो पहले हम वृत्त खींच लिए सकेंद्रीय, सकेंद्रीय मतलब समान केंद्रीय होता है। सकेंद्रीय को आप संधि विच्छेद करेंगे तो सकेंद्रीय मतलब समान केंद्र, यानी दोनों का केंद्र जो है वो समान होना चाहिए, तो सकेंद्रीय हो गया। अब कह रहा है कि हम एक लाइन खींचेंगे, स्पर्श रेखा हमको खींचना है तो एक लाइन खींच लेंगे, ठीक है। चलिए आप एक लाइन खींच लीजिए, ठीक है। आपको सीधा सा एक लाइन खींच लेना है, ठीक है ना। तो ओ से लेकर के यहाँ तक हमें किसी भी तरफ से आप लाइन खींच सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर खींच लिए, इसका नाम हम दे देंगे आर। ये नाम क्या हो गया, आर हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, हमको एक और वृत्त इसमें खींचना है, ठीक है ना, जो बिंदु से स्पर्श करे, सकेंद्रीय वृत्त से किसी बिंदु से स्पर्श करे, एक और वृत्त हमको खींचना है, ठीक है। तो चलिए हम क्या करेंगे, इसको हम लंब समद्विभाजक करेंगे। ये बड़ा है ना तो थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, आधा सा छोटा छोटा, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, काटेंगे, फिर इधर भी काटेंगे। तो ये क्या करेगा, ये आर और ओ देख रहे हैं, इसको दो बराबर भागों में बांटेगा। फिर उसी चाप से लेकर के आर पर करेंगे तो ये हो गया और ये हो गया, ठीक है। तो अब क्या करना है, इसके बिचला पॉइंट को लेकर के, इसके बिचला पॉइंट को लेकर के मिलाना है, ठीक है।
क्या करना है, मिलाना है। लेकिन आप ध्यान करिए कि आपको ये लाइन नहीं खींचना है, आपको देखना है कि रेखा पर बिचला लाइन हमारा कहाँ पर कटने वाला, वहाँ पर हम बुनका रख देंगे, ठीक है। वहाँ पर क्या करेंगे, बुनका रख देंगे इस रेखा पर, ये हमारा हो जाएगा ओ डैश। क्या हो जाएगा, ये हमारा जो हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ओ डैश। ये हो गया ओ, तो ये हो गया ओ डैश। अब क्या करना है, इसको हमको लेकर के, ठीक है ना, इसको क्या करना है, बराबर करना है, ओ से लेकर के आर तक बराबर भाग में बांटेगा, ठीक है। यहाँ से बांटेगा और इसको भी ये यहाँ से बांटेगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, एक वृत्त खींचेंगे इसी से, ठीक है। इसी से क्या करेंगे, इसको केंद्र लेकर के एक वृत्त खींचना है चारों बगल से, ठीक है। चारों बगल से क्या करेंगे, एक वृत्त खींच लिए, ठीक है। वृत्त तो खिंचा गया हमारा, ये आप देख रहे हैं, इसको बढ़िया से आप देखिए, एक वृत्त हमारा खिंचा गया, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, दो स्पर्श रेखा हमको खींचना है, ठीक है। दो स्पर्श रेखा हमको खींचना है। फिलहाल हम इसका नाम दे देंगे जहाँ पर ये कटा है, ठीक है ना। वैसे हम पहले इसको तो कर ले, यहाँ पर स्पर्श रेखा खींचना है, आर से लेकर के इस वृत्त पर हमको स्पर्श रेखा यहाँ पर खींचना है। फिर आर से लेकर के क्या करना है, इस वृत्त पर हमको जो है एक रेखा खींचना है। कौन से वृत्त पर, तो इस वृत्त पर, ठीक है, ताकि इसको ये काटते हुए जाए। तो एक यहाँ पर काटेंगे और एक यहाँ पर मतलब करेंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, आर से हम यहाँ पर इस वृत्त पर हम एक रेखा, स्पर्श रेखा खींचेंगे, ठीक है। तो यह स्पर्श रेखा हो गया इधर। फिर उसी तरह से क्या करेंगे हम, इधर भी खींचेंगे, हो गया, ये हमारा स्पर्श रेखा हो गया। ये हो जाएगा हमारा टी वन, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा टी टू, ओके। अब ये जो हमारा हो गया, ये सर्किल जो चार सेंटीमीटर वाला था, इसको पी नाम दे देंगे, इसको क्यू नाम दे देंगे, ठीक है। अब हमारा ये पूरा मेथड क्लियर हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम ये तो हमारा फिगर जो था, हम फिगर आपको बना करके बता दिए हैं। अब क्या करना है, तो हम आपको बता दें कि यहाँ पर रचना के चरण लिखना है। तो रचना के चरण बहुत ईजी तरीके से मैं आपको बताऊंगा। चरण लिखना है तो लिखेंगे रचना के चरण, रचना के चरण हो गया। पहला नंबर में लिखेंगे, ठीक है, रचना के चरण के पहला नंबर में कि चार सेमी, चार सेमी तथा ये तो चार सेंटीमीटर का था ना, ठीक है ना, तो चार सेमी तथा छः सेमी, छः सेमी, ठीक है ना, छः semi त्रिज्या, त्रिज्या, त्रिज्या वाले दो सकेंद्रीय, ठीक है ना, दो सकेंद्रीय, सकेंद्रीय मतलब समान केंद्र। देखिए चार सेंटीमीटर वाला का भी वही सेंटर था और छः सेंटीमीटर वाला का वही सेंटर था, तो समान यानी सकेंद्रीय, ठीक है ना, वृत्त की, ठीक है ना, वृत्त की रचना किया जिसका, जिसका केंद्र बिंदु, जिसका केंद्र बिंदु ओ है, जिसका केंद्र बिंदु ओ है। फिर हम दूसरा पर लिखेंगे। अब दूसरा जो है बाह्य वृत्त से, ठीक है ना, तो बाह्य वृत्त से मतलब इस वृत्त के बाहरी से क्या किए हम, वृत्त में जो हमारा एक आर था उस आर को ओ से मिलाए थे, तो लिखेंगे बाह्य वृत्त में बिंदु, यदि ई चार सेंटीमीटर था, इसका बाहरी वृत्त क्या है छः सेंटीमीटर, तो इसमें क्या बिंदु लिए आर, तो बाह्य वृत्त में बिंदु आर लिया और, और ओ को आर से मिलाया। क्या किया, ओ को आर से मिलाया, ठीक है। फिर ले लेंगे तीसरा, ओ को आर से मिला दिया। अब ओ आर को क्या करेंगे, व्यास मानेंगे, ठीक है। तो ओ आर को व्यास मानकर केंद्र, केंद्र, देखिए ये ओ केंद्र था, ये ओ डैश केंद्र है, तो केंद्र ओ डैश, ठीक है ना, ओ डैश वाले, वाले वृत्त की, वृत्त की क्या किया, रचना किया, ठीक है। ये आपका हो गया, क्या किया, रचना किया। चौथा पॉइंट लिख लेंगे, बिंदु, बिंदु आर से वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं रेखाएं आर टी वन एवं एवं R T two, R T one एवं आर टी टू खींचा। क्या किया, खींचा। तो ये हमारा रचना के जो चरण था वो कंप्लीट हो गया। आप देख सकते हैं ये आपका जो था पूरा क्वेश्चन था। चार सेंटीमीटर बाल, चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त पर छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले सकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से स्पर्श रेखा खींचे, तो ये चार सेंटीमीटर हो गया, ये छः सेंटीमीटर हो गया। इसका बाहरी कहता बाहरी बिंदु से, तो बाहरी बिंदु से क्या किया, हम इसको व्यास मान लिए, इसको लंब समद्विभाजक कर दिए, तो यहाँ हमारा ओ डैश केंद्र मिल गया। इसे हम एक वृत्त बनाए, फिर आर बिंदु से इस वृत्त पर जो है हम इसको स्पर्श कराए, फिर टी वन स्पर्श कराए, तो इस तरह से हमारा फिगर कंप्लीट हो गया। यहाँ रचना के चरण है, रचना के चरण जो है आपको चार चरण में पूरा कंप्लीट हो गया है। वैसे तो ये क्वेश्चन है तो थोड़ा इजी तरह से लगता है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वृत्त वाले कई बार पूछा जा चुका है, इसलिए इसको वी वी आई करके आप इसको नोट कर ले, इसको बनाए बढ़िया से एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।